तो लास्ट वीडियो रे आमें लाइट रो बेसिक चरक्तरिस्टिक्स भी शरे कथा याले नुआ जो क्वांटम थेोरी आसी ची विच ट्रीट रो पार्टिकल से भी शरे भी कथा याले और इफ रिमेंबर क्वांटम थेट रो फ्लाइट वस प्रपोस्ट भाई and H is Planck's constant and the total energy carried by any monochromatic light sample should be a multiple of H new तो यह जो N टा एठी लेखाएची शेटा को तमें नंबर आफ क्वांटम की नंबर आफ फोटन बोली कहिपार तो कॉंसेप्ट आ काना H new होची गोटे फोटन और गोटे क्वांटम ताल जोदी N times H new नेले this is the energy of N number of photons तो N टा होची आमरा number of photon तो विद इस interpretation in mind let us now try to understand the particle nature of light through an experiment known as photoelectric effect तो photoelectric effect रे कौण हुए तार early experiment सभू हर्ज कर थिले तो हर्ज कूड शोओ दाट इफ यू टेक अ मेटाल एडागोटे मेटाल टे अची तो तार शर्फेस रे तमझे लाइट अपलाई करीवा ताहले मेटाल शर्फेस रुवू एम्ति इलेक्टरन एई जो negative चर्वीटा बाहर छिए लेक्टरन स्यू अरश्यों ही रिखते रेब्यक्तरी मेटाल सर्फेस रुट स्यू इले पहर की पलाई अनोड निया है ची, which is the target material, तो इजु अनोड मेटाल टा अची, तमें ता उपरे उटा monochromatic light पकोँ चो, शेटका में ठी incident light बली लेखी चे, तो या उपरको light आशी की पड़ुची मती, तो when light falls on the metal surface, शेटरू electrons बाहरी बो, तो देखाई ठी, electron उडाको बाहरी की metal surface रू बाहर आड़ुची, and these electrons can be collected by another metal, which is referred to as the cathode, तो तमर जदी एई setup टाको continue कला, ताहले गोटे metal रू electron बाहरी बाहरी जाओची, so it will acquire a plus charge, आउगोटे metal भित्र को electron पसी जाओची, so it will acquire a negative charge, तो आमें जदी plus or minus दीटा को जोडी की गोटे circuit बने दबा, ताहले electron गुडाको साई circuit रे, एमती flow करी करी जिबे, एपटे आशी की पूनी, first metal ले एंटर करी बे, तो we can establish a flow of electron through the circuit, due to this effect, तो when there is a flow of electron, तामें जानीच, there is also a current flow, which happens in the opposite direction, तो जोदी electron टा याड को जाओची, into anode, ताहले anode रूप current बाहरी की बाहर को जाओची, तामें ती cathode पाखरे electron बाहरी की जाओची, तामें current is going into the cathode like this, तो when there is a current created, by application of light, तामें जाओची लाइट टाको बांद करता बो, ताहले current भी बांद ही जाओची बो, because electron बाहरी बांद ही जाओची बो, तो due to light, you are getting this current, तामें जाओची, ताको photoelectric effect बोली को जाओची, photo means light, आओ ताहलागी current create ठेला, current generate ठेला, so it's a photoelectric effect, तो एजो phenomenon आओची, एजो फेनोमेन आओची, एजो थोरे केते गुड़े key observation थाए, आओ सेही observation गुड़ा को explain करी बारे, आमाको quantum theory help करे, तो सेही जागरे आमें light को as a particle treat कोर चे, so this particle nature of light would be understood better, when we actually explain the details, तो before we proceed into the details, आओ गोटे छोटी आज इन्सेट देखा, एजो सरकीट टा आची, एथरे तामें देखुचो धरा एटा गोटे point, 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 एटा गोटे point भीतरे current flow हूँची, आची, so when there is a current flow between two points, तामें कई पर एगोटे point भीतरे गोटे potential difference आची, तो potential difference आगोँचो अमें जेनरली volt रे एक्स्प्रेस कोरुचे, तो basically एई जू setup टा रहीला, एगोटे बैटरी भळया काम कोरुची, तार एटा गोटे positive terminal अची, एपटे गोटे negative terminal अची, so when you connect the plus end of a battery with the minus end, you get a current, तोशे current आग केत्ते आशोची माप्पीवागू, तामे गोटे ammeter जोड़ी परीवो, potential difference केते आशोची माप्पीवागू, तामे गोटे voltmeter आटाच करी परीवो, ओके, तबे एई सर्कीट सहीता मूँ आउगोटे छोटिया रियो स्टार्ट देएकी, आउगोटे बैटरी को कनेट करी परीवी, तो जो second battery टा रहीची, तार रोल टा कॉन देखो, तो मार करोई जो second battery टा प्लस आव माइनस केमती आची, तो जोटी प्लस आची, करेंट सही पोटू बाहरीबो, ता आपरे माइनस पोटे करेंटा भीतर कू पसीबो, तो जो second battery आची, ता लागी current flow रो डायरेक्शन टा एई भड़या रोईबो, ताल जोदी एई battery रो current को आमें follow करिवा, ताल इसे क्वाड जीबो, एठ्टु बाहर ला, ता आपरे रियो स्टार्ट देगी, आमरो मेन सर्कीट कू पसीबो, मेन सर्कीट कू पसीला पर इट कैन मूव दिस वे, आपरे पूनी एपटे बाहर किया सीबो, एपटे आसी की, एपटे आसी की, पूनी बैटरी भीत्रगू पसीबो, तो एई जू डायरेक्शन टा देखू चो, इस डायरेक्शन इस सिंप्ली अपोजिट टू दिस डायरेक्शन, तामने हमारो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्टर जो करेंटा जनरेट होँची, एई करेंट तको अपोज कला, तेनु एई बैटरी जोटा बाहर आमें लगे चे, तारव पोटेंशियल जहाँ थाए, तारव बोल्टेज जहाँ थाए, शेटाको भी आर बली लेखिवा, इस इस वी भारो धा, जहल जोटेंटा लेखिदवाटिकें, रिवर्स पोटेंशियल, तो रिवर्स पोटेंशियल को आमें, वी आर शींबल आड के लेखिए, तो इती कौन हबाद, जोड़ी तुम्हें वी आर टाको इन्क्रीस करी करी जिबा ताहले तमारा सरकीट रे जो net current I, सेटा decrease करी बाँ, तमारा जेती की amount रे current याड को जिबाग अथा यह ताको oppose करूची किछेटा current कैंसल ही जाऊची, तो जेते तम्हें VR को बढ़ ही बाँ आव opposing current आ बढ़ ही बाँ, से उनसरे I रा net value, सेटा कमी-कमी जिबाँ, तो कमी VR reaches a value which is written as VS, then I becomes equal to 0, तो VS टाको कहंती, stopping potential, तो stopping potential टाक होन, it is the minimum potential of the external battery, which is required to stop the flow of current in the circuit, तो जदी तम्हें सेटी की VS amount रा output दोच, ताहले there would be no net current flow, light पके ले भी current आशी बनी, अव जदी ए VR टाको तमें 0 रोखिवो, if there is a situation where VR is 0, तोटली कीछी, opposing potential नहीं, 0 बोल्त अची, ताहले current रा value तमा जो पाईबो, it is at maximum, so the maximum amount of current can be obtained when VR is 0, but if VR increases, current will decrease, and if VR becomes equal to VS, which is the stopping potential, ताहले light पडु थिले भी current stop ही जबो, so this is the whole experiment, तो यह जो एक्परिमेंट रे के खोडे की observations आची, तो what are those observations, first observation रेला, the electrons are ejected from the clean metal surface, as soon as the beam of light strikes the surface, light से surface रे, metal surface रे पडिला मात्रे ही current आशी, आव इलेक्टरन बाहर की जाऊची, so that means there is no time gap, और no time lag, between striking of light, and ejection of electron from the metal surface, light पके लो माने current आशीबो, ताम अजरे आव टाइम गाप कीछी नही, so this is observation number 1, observation number 2 हेला, the number of photoelectrons ejected, is proportional to intensity और brightness of light, मैंने तम्हे जो light आ नहीं चोईट सा monochromatic light, तो तम्हे जोदी बेसी उज़ोड आलोक नबो, बेसी bright light नबो, सेठी आमें कहिए लाइट रे तम्हें अधिका एनर्जी दोँचा, तो light रों intensity हाई योची, तो सही केस रे, तम्हेरा number of photoelectrons बढ़ी जीवो, तो number of photoelectrons जो increase करूची, ताको मैं कीमती जानिवा, number of photoelectrons इंक्रीज कला बोली, तो जद्धी तम्हें intensity, धरा intensity कुमों I बोली लेखुची, if you increase the intensity, तहले current रों magnitude टा बढ़ीवो, the amount of current flowing through the circuit will increase, तो current बढ़ुची, इता मने कण अधिका charge flow होची, circuit रे, current तम्हेरा मने थीवो, it is charge by time, so when charge increases, charge by time, current also increases, तो charge टाकिमिती बढ़ीवो, charge जो flow होची, that is flowing in the form of electron, तो charge can only increase, if number of electrons increase, तो जो more intensity of light, implies more number of photoelectrons ejected, तो तो दाट इस observation number two, से अम्ति थार्ड observation होची, which is very important, for each metal, तम्हें जो metal उपर लाइट टा पकोचा, सेथ ही अलगा-अलगा टाइप रो metal सब नही हुए, सेथ तम्हें सोडियू नही पारिवो, पतासियू नही पारिवो, लिथियू नही पारिवो, तो वाटेवर मेटल यू टेग, for each metal, there is a characteristic minimum frequency, ताको लेखांती new knot, अव ता, that is called threshold frequency, तो वेटा कौन threshold frequency, तो देखा कौन threshold frequency, so there is a characteristic minimum frequency new knot, called threshold frequency, to cause photoelectric effect, यार मन्हे कौन, सेथा तम्हें तम्हें तालत इन्टा observation कु देखा बुजी पारिवो, तो जद्धी तम्हें जो frequency डा नेई चा, शेटा new knot रू लेस अची, ताहले photoelectric effect, डास नाट टेक प्लेस, मान्हें कौरेंट आशी बनी, तो तम्हें जो new knot रा भेल्यू टा काह उपरे डिपेंड कला, शेटा डिपेंड कला metal उपरे, तो सपोज यम्हें sodium metal नेचे, तो sodium metal ले गोटे characteristic new knot थीबो, ताह तुजो धी less frequency डा लाइट तम्हें नेलो, ताहले बेल्कुल भी करेंट पाई बनी, photoelectric effect will not take place, बट इफ new is more than new knot, जो frequency डा नेचे, ताह new knot थु बेसी अची, तेन photoelectric effect takes place, and you will get some current, and if new is equal to new knot, ताहले बेल्कुल भी photoelectric effect हब किन्तु बडर लाइट केश, जो हब, तो सब्सक्राइट जो photoelectron था बाहर उची, metal surface रू जो electron बाहर उची, ताहर काईनेटिक एनर्जी किछी भी नही, बट जदी new more than new knot थी, सेटी किछना कीछी particular kinetic energy अच्छी, तो दिस kinetic energy of the electron, is actually related to Vs, जो stopping potential भी शरामें कथा याले, ताह सब्सक्राइट रिलेटेड, तो केम्ति रिलेटेड, इफ काईनेटिक एनर्जी, काईनेटिक एनर्जी को Ek लेखुची, इफ Ek is more, और Ek is higher, that implies, it requires a higher Vs, to stop the current, तामने जदी, इलेक्टरन जो भाहर उची, मेटल सर्फेश रू, if they are ejected with a higher kinetic energy, it takes a greater stopping potential, to stop the current, तामने किन जानिबा, जदी stopping potential अधिका दर्कार हुची, तामने एलेक्टरन गुड़ा करा, काईनेटिक एनर्जी बेसी अची, जदी stopping potential काम लगुची, तामने किनेटिक एनर्जी काम थीबा, so how do we know here, that there is 0 kinetic energy, definitely एठी Vs टाज 0 थीबा, stopping potential दर्कार हुची थीबा, ताई जदी तुरा में जानुचे, किनेटिक एनर्जी किछी भी नही, so last observation अला, the kinetic energy of photoelectron, depends upon the frequency of radiation, उपर जो तिंटा observation अच्छी, तारा essence एठा, तारा summary एठा, तो kinetic energy of the photoelectron, depends on frequency of the radiation, which strikes the metal surface, and is independent of intensity, this is very important, मने तमाज जदी अधी का bright light नेचा, किन्तु सही frequency रा नेचा, frequency remember, every frequency represents a particular color, तो सपोज तमाज red light of a particular frequency नेचा, तो as long as it is that red light, of the same frequency, तो photoelectron उड़ा करो, kinetic energy किछी भी चेंज हो बनी, तो माज अधी का bright red light नियो, कि dim red light नियो, मने light रा intensity कुँ चेंज करो, कि brightness कुँ चेंज करो, सेथी kinetic energy will not change, ता मने सही केसरे, भी एस्टा किछी भी चेंज हो बनी, किन्तु light रा brightness चेंज कले, कि intensity चेंज कले, काण चेंज हो ची, करेंट रा magnitude चेंज हो ची, ता वस अल्सो, one of the observations, तो थीज आर दो, की observations of photoelectric effect, now if you try to explain why this is so, ए जिन्सटा इम्ती काहीं की हो ची जातार, कारणां देवागो चेस्टा करीव, using light as a wave, ताहले ताको explain करी हुए नी, तो ए जो observation गुड़ा करो, proper explanation, प्रत्थ में प्रभाइट करी थिले, Albert Einstein, तो Einstein got his Nobel Prize, due to this explanation, and it's a very simple explanation, तो सेत्रेकोण एक्स्प्लेण करी हुए आपाई इस एगोटे छोटिया assumption ने ले, that when light is falling on the metal surface, every electron of the metal gains one photon at a time, तो एटा छोटिया statement आपट बहुत important, atomic structure रे, further भी जो जिन्सटा सभू करीब, many of those things should be dependent on this statement, तो एस statement आठीक से बुजिवा दर कर, तो one electron gains one photon at a time, ता मन्ने कोण, तो मरा metal surface रे जो electron अची, सपोज जाइटा हला मरा metal surface, ता भीतर एठीकोटे electron अची, if this electron has to go out of metal, तो एज जो amount of energy से गेन करुछी, that energy is one photon, तो one photon माने केत्ते, one photon means H new, so the amount of energy the electron can gain is H new, तो एपे सई जो energy टा से गेन करुछा, ताको नहीं किसे कोण करीबो, ताको नहीं किसे metal surface रो बाहरीबो, तो इट टेक्स सम amount of energy, for the electron to come out of metal, जास्ट बाहरीबो पाइगोटे energy दर कर, तो सई जो energy टा, ताको कहां थी work function, ताको में W बली लेखिवा, तो देश, W here, is the work function, तो work function टा कॉण, it is the amount of energy required, to eject the electron, out of the metal surface, electron टाको metal surface रो बाहर करीवाको, जेतिके energy दर कार, किन्तु ता परे जो दे आहुरी energy बढ़ी गला, माने जो H new energy गेन कला, से थुरू किछी टा energy एठी उटिलाई सही गला, भाहर को आसी वारे, आउजी दी किछी energy बढ़ी गला, से टा electron रो काइनेटिक energy हेकी रोहिवा, ता लागी electron टा अगुकू move करिवा, तो देसिस अवरी simple concept, ता देसिस अवरी सिम्पल कॉंसेट बढ़ी एठी निव अमाउंट अफ एठी निव अमाउंट अफ एठी थुरू से W अमाउंट रोह एठी स्पेंड कला, तो कम आउट अफ दा मेटल सर्फेस, बाक्की जहाँ अनर्जी बढ़िला, इट सेज विद अलेक्टरन अस काइनेटिक अनर्जी, ता इस अमाउंट अमाउंट अफ एठी अनर्जी ता रोहिवानी, ता ता कम एक्के मैक्स बढ़ी लेखांती, तो बाई, तो अबे एक्के अनर्जी बाई अनर्जी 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 अनर्जी, तो अबे एक्केशन को बेहिश करिकी, आमारा जित्ते एक्स्प्रेनेशन जित्ते अब्जर्वेशन थिला, से सब गड़ा का एक्स्प्लेशन कर दे हो, जमकि आमारा फिर्स्ट अब्जर्वेशन काण थिला, त देर इस नो टाइम गयाप between the incidence of light and measurement of current, लाइट पकेला मात्रे करेंट आशुची, तो सेटा कहीं क्यों होची, बिकाज इलेक्ट्रन नहीं जुँ एनर्जी दा पाऊची, हन्यू अमाउंट रा एनर्जी से पाऊची, सेटा एक्का थरे पाऊची, सही एनर्जी दा पाई बापाई ताकु टाइम लागूनी, आव सेटा पाई ला माने से बाहर को पलेला, सो दाट इस भाई देर इस नो टाइम ग्याप बिट्विन, इंसिदेन्स अफ लाइट आड मेज़र्मेंट अफ करेंट, तो सेम्ती आवोटा अब्जर्वेशन थिला, जो जद्धी आमें फ्रिक्वेंसिटा को चेंज करूचे, ताले सेटी इलेक्ट्रन रो काईनेटिक एनरजी चेंज होची, जोटागे में देखुतेले, स्टॉपिंग पोटेंशियल को चेंज करूची, सेटा तमें इथरू बहुत इजली बुजी पारिवो, तो जोटे मार करो, इन दिस एक्वेशन, जोद्धी मूँ फ्रिक्वेंसिटा को इनक्रीज करिभी, एच टा कॉंस्टांट, डबलीव इस अल्षो ओ कॉंस्टांट, मेटाल सर्फेस रूँ इलेक्ट्रन बाहर को जिबाको केते एनरजी दरकार, दाट वर्क फंक्षन, W, इस अक्चुलि प्रोपर्टी अब दा मेटाल, जोद्धी W टा मेटाल दा प्रोपर्टी, इस अ कॉंस्टांट, ताले नू टाको चेंज कले, H ता चेंज होबनी, W चेंज होबनी ताले किये चेंज होबो, एपटे EKmax चेंज होबो, तो इफ नू इंक्रीजेस, दाट इंप्लाईज, EKmax अल्सो इंक्रीजेस, कि जदी नू डिक्रीजेस, दाट इंप्लाईज, EKmax डिक्रीजेस, तो देखिपार चो फ्रीक्वेंसी दा चेंज होले, आमरों इलेक्टरन रों काइनेटिक एनरजी चेंज होची, तो एठी अब जदी फ्रीक्वेंसी दागो तम्हें डिक्रीज करी करी चलीला, काइनेटिक एनरजी दाभी डिक्रीज करी करी चलीला, आटा सटन फ्रीक्वेंसी एटा 0 भी है जाई पारे, काइनेटिक एनर्जी रा मिनिमम भेली होची 0 सो सहीट है काण हुए इफ दिस न्यू इस इक्वाल टू न्यू नाट जो डगा मैं थ्रेश्वोल्ड फ्रिक्वेंसी काऊते ले सहीट ही एक्के माक्स बिकाम जीरो तो जदी एक्के माक्स टा जीरो ही गला एई कंडिशन टाकू मुनेगी जदी एई इक्वेशन रे पके भी तो यहला आमें काण पाईबा है ह इंटू न्यू नाट न्यू जगरे न्यू नाट नेले सेपटे रहीबा काण ड़ प्लस एक्के माक्स तो एक्के माक्स तो जीरो ही गला तो W प्लस 0 इस W सो दाट गिवस ऊस वन मोर रिलेशन बिविन दा वर्क फंक्शन अन थ्रेशोल फ्रिक्वेंसी तो यह अमें काण काण पाईले जे वर्क फंक्शन जो अच्छी इस अ प्रोपर्टी अप्ड़ अप्ड़ मेटल तो जदी W is a property of the metal and it is equal to H nu ताले nu0 also becomes a property of the metal तो तम्में कोई metal नहीं चो तम्में जदी lithium metal नहीं की ताउपर लाइट पकेलो तार अ थ्रेशोल फ्रिक्वेंसी sodium metal ने ले it will have a different threshold frequency बिकास दा W is different तो सेट ये भे आउटे observation थिला जे जेता बड़े intensity बाब brightness को आमें increase कोरुचे सेटी current रभाल्यू बढ़ूची तो current रभाल्यू बढ़ी बढ़ी बाटा आमें केमती explain कोरीवा जे quantum theory दे आमें जो total energy of monochromatic radiation लेखुचे बढ़ा monochromatic radiation नहीं चो of a certain frequency तो तार टोटाल energy को तामें लेखुचे नहीं सो वेन यू आर इंक्रीजिंग दा इंटेंसिती सपोसे इंटेंसिती हला क्यापिटाल आई ताको इंक्रीज कोरुचे इफ इंटेंसिती इंक्रीजेस ताले सेटी काण हुए total energy दा बढ़ूची दा आमाउट अफ एंटेंसिती इंक्रीजेस किन्तु एट अदमें कला बलुकू तामें frequency दा को चेंज कोरुचे नू इस constant तो नू टा को constant रखी कि आमें total energy दा केमती बढ़ुचे तो सिंस total energy is N, H, Nू H दो constant शेके बें चेंज हो बनी नू टा में constant रखी चे तो टोटाल energy बढ़ुची दा means N is increasing and what is N? N is the number of photons so we can say if intensity is increasing number of photons increases तो इटावट बहुत important correlation ठीक से मनने रखीबा जे light र जदिया में intensity और brightness intensity र common word होची brightness तो if you increase the brightness of light और intensity of light you are actually applying more number of photons number of photons को बढ़ होची आचा, Einstein दांका hypothesis रे कौण कहीचांदी शे कहीचांदी one electron gains one photon गोट्टे इलेक्ट्रन गोट्टे फोट्न नबो तो जोदि गोट्टे इलेक्ट्रन गोट्टे फोट्न गेन करूची ताहले N number of electron भार करिवा पाईँ मते N number of photon दर का तार अर्थम जेतिकीटा photon दोची शेतिकीटा electron भी पाईबी तो here if number of photons increase due to increase in intensity that implies number of electrons also increases अब जोदि number of electrons भाढ़िला ताहले circuit रे तमरा चार्ज चार्ज को आमे Q भाढ़िले कुचे Q increases so that implies Q by T increases and Q by T is current so current increases so this was the observation जे जोदि तमें intensity को भाढ़िला ताहले तमें current भी बढ़ाऊचो current अधिगा पाऊचो so this observation can be very easily explained by assuming quantum theory to be true तो quantum theory रो जो दीटा basic assumption थिला that minimum energy which is energy of one quantum और one photon that is equal to h new सेटा को यूज कले plus total energy is n times h new ताको भी यूज कले तो quantum theory रो इदीटा basic assumption को यूज करी की जदी आमें होटे experiment को successfully explain कर दो जए तो ताहर और था quantum theory ता ठीक बिक़ज सही थियूरी ता को यूटिलाइज कर की आमें अक्चोली दीटा experiment को explain कर से लेनी ब्लाक बोडी radiation भी से रामें लास्ट वीडियो रे को थाई तिले और फोटो इलेक्रिक्रिक एफेक्टा यू वीडियो रे डिसकस कले तो आफ्टर थीज तो एक्चोली अक्चोली अक्चेप्टेद से लोगें अब फडर्दर तामें जू model अच्छोली पडिभॉ शे थरे भी क्वाण्टों थे लीडियो रे उसकरा हवा तो जो फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट अची एधरे इंपोर्टन प्रोब्लेम न्युमेरिकाल सबू पड़े जहरो किछिटा एग्जाम्पल आमें नेक्स्ट वीडियो रे देखीबार